जन्म से लेके छः महीने तक के बच्चे का वज़न आप कैसे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि गोल मटोल और हेल्दी चबी से बच्चे सबको अच्छे लगते हैं। जब बच्चा पैदा होता है ना तो बच्चा गोल मटोल सा लाल लाल सा हेल्दी दिखता है, लेकिन शुरू के कुछ दिनों में बच्चे का वज़न गिरने लगता है और यहीं पे पेरेंट्स को टेंशन होने लगती है कि जब हमारा बच्चा हुआ था तो एकदम लाल था, गोल मटोल था, हेल्दी था, लेकिन अब ऐसा क्या होगा कि अचानक उसका वज़न गिरने लगा है। तो ये सबके साथ होता है, हर बच्चा जन्म के पहले हफ्ते में वज़न उसका गिरता है, उसके बाद धीरे धीरे बच्चा weight gain करना स्टार्ट करता है। बच्चों का weight per day 20 to 30 gram increase होता है, यानी कि हर दिन बच्चा 20 से 30 ग्राम weight gain करता है। और ये दोनों बच्चों के लिए, यानी कि जिनका प्रीटर्म बर्थ हुआ है और जो पूरे टाइम पे हुआ है, दोनों के लिए अलग हो सकता है। जो प्रीटर्म बर्थ वाले बच्चे हैं उनका हो सकता है वेट स्लो गेन हो या थोड़ा लोअर साइड में रहे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चा अनहेल्दी है। आप वेट चार्ट में देखोगे बच्चों के तो लोअर साइड और सेंटर और हायर साइड होती हैं, तो बच्चा इस रेंज में आना चाहिए, तो इसका मतलब बच्चा हेल्दी है। और बच्चा छः महीने पूरा होते होते अपने बर्थ वेट का डबल होता है। ये जन्म के समय अगर बच्चा तीन किलो का था तो छः महीने पे बच्चे का वजन छः किलो या छः के आसपास होना चाहिए। अब बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए आप क्या कर सकते हो, इसमें अब बच्चा छः महीने तक का है तो बच्चा क्या कर रहा है, सिर्फ दूध पी रहा है। तो अब दूध में क्या होना है, दूध में उसको पूरे न्यूट्रिशन मिलने चाहिए, दूध की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। तो इसके लिए क्या करना है कि मदर को अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है। अब बच्चा सिर्फ ब्रेस्ट फीड ले रहा है तो बच्चे को हर दो घंटे पे आपको दूध पिलाना है। और बहुत से बच्चे होते हैं जो सोते रहते हैं, दिन भर जगते ही नहीं हैं, तो पेरेंट्स भी सोचते हैं कि उनको सोने दो, क्योंकि कहा जाता है कि बच्चा जितना ज़्यादा सोएगा उतनी अच्छी उसकी ग्रोथ होगी। लेकिन अगर बच्चा दूध ही नहीं पिएगा टाइम से तो कैसे बच्चे की ग्रोथ होगी, बच्चा अपने आप ही वज़न गिराएगा। तो हर डेढ़ से दो घंटे पे आपको बच्चे को जगा जगा के बार बार दूध पिलाना है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, थोड़ा सा दूध पीते हैं और पीते पीते सो जाते हैं, लेकिन आपको फिर से बच्चे को जगाना है, बार बार उसको दूध पिलाना है, जब तक आपको ये ना लगे कि हाँ आपकी जो ब्रेस्ट है वो एम्प्टी हो गई है। क्योंकि स्टार्टिंग में क्या होता है ना, जब बच्चा ब्रेस्ट फीड करता है तो स्टार्टिंग में जो दूध आता है वो पतला आता है, उसके बाद दूध गाढ़ा आता है। जैसे हमें ग्लास में मिल्क शेक या कोई जूस हम अगर ग्लास में भर के रखते हैं तो क्या होता है कि दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है थोड़ी देर बाद। ऐसे ही breastmilk में भी होता है। इसलिए आपको बच्चे को तब तक दूध पिलाना होता है जब तक वो एक साइड से पूरा दूध ना पी ले। क्या होता है कि दोनों साइड से दूध पिलाने के चक्कर में क्या होता है, आप थोड़ी देर लेफ्ट से पिलाते हो, थोड़ी देर राइट से पिलाते हो, तो बच्चा आगे आगे वाला पतला वाला दूध पी लेता है, जो गाढ़ा दूध है वो बच्चे को मिल नहीं पाता है। इस वजह से भी बच्चा weight gain नहीं कर पाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि 15 मिनट एक तरफ से, फिर 15 मिनट एक तरफ से अच्छे से बच्चे को फीड कराना है। और रात को बच्चे को ज़रूर फीड कराना है, क्योंकि रात में बच्चा अगर लंबा टाइम सो जाता है या मदर सो जाती है, बच्चे को नहीं जगाती है, तो अगर बच्चे का ज़्यादा गैप आ जाता है वो रात को आता है। इस वजह से बच्चों का वेट लॉस होता है, बच्चे बहुत जल्दी वज़न गिराने लगते हैं। अगर बच्चा दो दिन भी अगर सही से दूध नहीं पिया तो बच्चे का वेट आप देखोगे तुरंत गिरने लग जाएगा। इसलिए रात में भी कम से कम दो से तीन बार बच्चे को उठाकर आपको ज़रूर फीड करवाना है।
और दूसरा ये भी है कि ना बच्चों को आप अगर आप बहुत जल्दी जल्दी दूध पिलाने लगते हो ना कि बच्चों को भूख नहीं लगी है, उससे पहले ही आप बच्चों को ब्रेस्ट फीड करवाने लग जाते हो, तब भी बच्चे अच्छे से दूध नहीं पीते हैं। तो बच्चे को जब लगे कि हाँ उसको भूखा है, बच्चा भूख से रो रहा है, तब आप उसको फीड कराओ तो बच्चे भूख से ना अच्छे से सक भी करते हैं, अच्छे से दूध खींचते हैं, तो अच्छे से दूध पीते भी हैं। अब बच्चा बार बार दूध पिएगा तो मदर को भी अपनी डाइट का पूरा ध्यान रखना है। हमने ये तो देख लिया कि हमें बच्चे को मोटा करना है तो उसको बार बार दूध पिलाना है, लेकिन उस दूध की क्वालिटी भी मेंटेन करनी है और सप्लाई भी मेंटेन करनी है। तो बच्चे को मोटा करने के चक्कर में मदर को कमज़ोर या बीमार नहीं पड़ना है। तो इसलिए मदर को seasonal fruit, seasonal vegetables, dry fruit, nuts जो भी आपके आसपास आपको मिलते हैं वो आपको सब खाने हैं। दूध, दही, पनीर, लस्सी, छाछ आपको सब खाना है। अब डिलीवरी के बाद आपको खट्टा नहीं खाना है, दूध नहीं पीना है, दही नहीं खाना है, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप सब कुछ खा सकते हो। बस आपको परहेज करना है इन चीज़ों का कि आपको ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें नहीं खानी है, गैस वाली चीज़ें नहीं खानी है, क्योंकि आप गैस वाली चीज़ें खाओगे तो बच्चा वही दूध पिएगा, तो बच्चे को गैस होगी, बच्चे के पेट में दर्द होगा, तो बच्चे का पेट टाइट होगा, पेट फूलेगा, तो वो सही से मिल्क नहीं ले पाएगा, बच्चा सही से दूध नहीं पी पाएगा। या अगर आप ज़्यादा तला हुआ खा रहे हो, कुछ हैवी खा रहे हो, तो फिर बच्चा वही दूध पिएगा तो बच्चे को प्रॉब्लम होगी। तो क्योंकि जैसे कहते हैं ना कि माँ का माँ जो भी कुछ खाती है तो उसका फ्लेवर आता है दूध में। जैसे आपने सुना भी होगा कि कुछ घरों में बोला जाता है कि लहसुन नहीं खाना है माँ को, क्योंकि दूध में लहसुन की स्मेल आती है तो बच्चा सही से दूध नहीं पीता है लहसुन की स्मेल से। जो भी आप खाते हो वो आपके दूध के ज़रिए बच्चे तक पहुंचता है। तो अगर आपको बच्चे को हेल्दी करना है तो आपको वैसी ही डाइट भी लेनी पड़ेगी। तो इसलिए अच्छे से अच्छा खाना खाओ और आपको स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है। स्ट्रेस अगर आप लेते हो, आपके बॉडी में हार्मोन्स गड़बड़ होते हैं तो मिल्क सप्लाई आपका कम होने लगता है। दूसरा, आपको पानी ज़्यादा पीना है। जितना ज़्यादा आप पानी पियोगे आपकी मिल्क सप्लाई उतनी अच्छी बनी रहेगी। और बच्चों को जो सप्लीमेंट्स आते हैं, आयरन और विटामिन डी बच्चों को दिया जाता है एक साल तक, वो आपको देना है। और इसके साथ आपके मदर के जो सप्लीमेंट्स हैं, आयरन और कैल्शियम जो प्रेगनेंसी में आप ले रहे थे, वो भी आपको लेते रहने हैं छः महीने तक, जब तक आप बच्चे को दूध पिला रहे हो। और आपको बच्चे को बीमार नहीं पड़ने देना है, क्योंकि जब बच्चे बीमार होते हैं तो बहुत जल्दी वेट लॉस करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, बच्चे को वही ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेस्ट फीड करवाना है। ब्रेस्ट फीड से ही, breastmilk से ही बच्चा बहुत सारे इन्फेक्शन से बच जाता है, क्योंकि उसकी इम्यूनिटी बिल्ड होती है। breastmilk में सब कुछ है जो एक बच्चे को चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हो छः महीने तक बच्चा सिर्फ breastmilk ले रहा है, तो उसको छः महीने तक जो उसकी ग्रोथ है, उसके लिए जो भी ज़रूरी है छः महीने तक उसकी ग्रोथ के लिए, वो सब उसको सिर्फ आपके दूध से मिल जा रहा है। तो इसलिए बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा फीड कराओ कि बच्चे की इम्यूनिटी भी बढ़ती रहे, अच्छी होती रहे, तो बच्चा कम बीमार पड़ेगा। और बच्चों की मसाज बहुत ज़रूरी है बच्चों की ग्रोथ के लिए, उनके weight gain में भी बहुत हेल्प करती है मसाज। मसाज आप दिन में दो बार भी कर सकते हो, तीन बार भी कर सकते हो। और मसाज आपको बहुत रगड़ रगड़ के नहीं करनी है, क्योंकि बच्चों की जो बोन्स हैं, हड्डियां हैं, बहुत कमज़ोर होती हैं, बहुत नाजुक होती हैं, तो ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है। अच्छे से बच्चों की मसाज करिए। मसाज करने के बाद बच्चे आराम से सोते हैं, तो इससे भी उनके weight gain में बहुत हेल्प मिलता है कि बच्चों के ना नौ महीने तक क्या होता है, बच्चा पेट में रहता है तो एकदम बंधा रहता है, तो बच्चों की बॉडी में, शरीर में बहुत दर्द होता है कहते हैं, तो इसलिए भी बच्चों की मसाज से बच्चों को आराम मिलता है, तो बच्चे अच्छे से सोते हैं। और मसाज के बाद थोड़ी देर बच्चों को धूप में भी ज़रूर बैठाओ, धूप भी बच्चों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छी है। अब धूप में आपको बच्चों को बिठाना है तो बच्चों की पीठ से बच्चों को धूप लगनी चाहिए, बच्चों के चेहरे पे धूप नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि उससे बच्चों को फिर टैन होने लगता है, तो रंग काला पड़ने लगता है। जो भी बच्चों का वैक्सीन है, आपको टाइमली बच्चों को वैक्सीन के लिए ले जाना है कि बच्चों की इम्यूनिटी अच्छे से बिल्ड हो और बच्चे बीमारियों से बचे रहें। अब बात करते हैं कि आप ये कैसे गेस कर सकते हो कि बच्चे को पूरा दूध मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर आप देख रहे हो कि बच्चा पूरे दिन में छः से दस बार सूसू कर रहा है, सूसू उसका येलो नहीं है, तो इसका मतलब बच्चा अच्छे से दूध पी रहा है। बच्चे के जो स्किन है वो आपको ड्राई नहीं लग रही है, लिप्स आपको ड्राई नहीं लग रहे हैं, तो बच्चा अच्छे से दूध पी रहा है। वहीं अगर आपको लग रहा है कि बच्चा पूरे दिन में छः से कम बार सूसू कर रहा है या सूसू उसका येलो हो रहा है, तो बच्चा पूरा दूध नहीं मिल रहा है बच्चे को। बच्चे की स्किन ड्राई हो रही है या लिप्स ड्राई हो रहे हैं, जैसे डिहाइड्रेशन होने लगता है तो हमारे सबसे पहले लिप्स जो है वो सूखने लगते हैं। तो अगर आप देख रहे हो बच्चे के लिप्स बार बार सूख रहे हैं तो इसका मतलब बच्चा अच्छे से दूध नहीं पी रहा है और बच्चा हाथ पैर बहुत टाइट रख रहा है, या आपको लग रहा है कि बच्चा जैसे कहते हैं ना पसली चलना बच्चे की, जैसे सांस बहुत तेज़ लेता है बच्चा, तो इसका मतलब बच्चे को डिहाइड्रेशन हो रहा है, बच्चे को पूरा दूध नहीं मिल रहा है, तो उस केस में आपको पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करना है। अगर आपको लगता है कि बच्चों की जैसे सांस बहुत तेज़ ले रहा है बच्चा, ये लाल पड़ रहा है, ब्लू पड़ रहा है, तो आपको पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करना है। अगर हम इसको पूरा समराइज़ करें तो हम यही देखते हैं कि छः महीने तक के बच्चों के लिए breastmilk से ज़्यादा अच्छा और कुछ नहीं है। अगर आपको बच्चे को बार बार इन्फेक्शन हो रहा है, उसकी इम्यूनिटी डाउन है या बच्चा वेट लॉस कर रहा है, तो उन सब का एक ही सोल्यूशन निकल के आता है कि बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेस्ट फीड करवाइए। अब ब्रेस्ट फीड की क्वालिटी पे आपको ध्यान देना है कि मदर को अच्छे से अच्छा खाना खाना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, खुश रहना है और अपना लिक्विड इंटेक पे बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप सिर्फ खाना खाते रहोगे, पानी नहीं पियोगे, तो भी breastmilk सप्लाई जो है कम होने लगता है, क्योंकि breastmilk में 80 टू 90 परसेंट पानी होता है। अब ये सब आपने कर लिया, फिर भी आपको लग रहा है कि बच्चे का वज़न नहीं बढ़ रहा है या बच्चे का पेट नहीं भर रहा है या मिल्क सप्लाई किसी वजह से कम है, कोई हेल्थ इशू की वजह से कम है, तो आप बच्चों को पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करके फार्मूला मिल्क दे सकते हो। होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल है, इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए उन सब लोगों को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने रिलेटिव्स में, जिनके भी घर में छोटे नन्हे मुन्ने से बच्चे हैं। और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके लिए आपको क्या करना है, नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे क्लिक करना है। Thank you for watching.